Hello everyone, I am Pramod Kumar Yadav and in this video I will discuss about the development in sea urchin. तो इसमें जो CSIR-NET GATE या NEET के सिलेबस में जो भी जो sea urchin से क्वेश्चंस आते हैं तो उसके लिए पर्टिकुलर वीडियो है। तो हम शुरू करते हैं क्लास से। देखिए पहले हम बात करेंगे Development sea urchin में। देखिए sea urchin है क्या? Sea urchin बेसिकली आप देखेंगे तो एक इकाइनोडर्मेट है। क्या है? इकाइनोडर्मेटा, जो इनवर्टिब्रेट का लास्ट फाइलम है इकाइनोडर्मेटा, उस फाइलम से जो रिलेशन रखता है, वहाँ से है। और यदि इसके हैबिटेट की बात करें तो ये जो एक स्पाइनी नेचर का होता है, इसका जो स्ट्रक्चर आपको ग्लोबुलर देखने को मिल सकता है और ये मैरीन इन्वर्टिब्रेट्स है। आपको ये जो है नॉर्मली मैरीन जो है इन्वर्ट मैरीन टाइप की जो है इन्वायरमेंटल कंडीशन में मिलता है। यदि इसमें हम फर्टिलाइजेशन की बात करें, फर्टिलाइजेशन इसमें जो पर्टिकुलर आपको फर्टिलाइजेशन देखने को मिलेगा वो जो होता है वो एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होता है। क्या होता है? External fertilisation. क्यों? क्योंकि इसमें जो मेल होता है, समझिए एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन इसलिए होता है क्योंकि इसमें जो पर्टिकुलर मेल और जो फीमेल गैमीट होता है वो जो होता है सी वाटर में रिलीज कर दिया जाता है और उसमें जो फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस होती है वो सी वाटर में होती है बाहर, इसलिए इसको हम जो एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन जो है ट्रीट करते हैं। देखिए अब एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन में यहाँ होता क्या है, इस बात को समझिए। देखिए इसमें होता क्या है, देखिए see this is the egg, यह क्या है, देखिए यह जो sea urchin का है एग है। अब देखिए ध्यान से देखिए, बीच में एग है, इसके जो ए जो है this reason, ये इसको हम कहते हैं एग जेली। अब देखिए एग जेली क्यों होता है, एग जेली का मेन काम क्या है, इसका मेन काम प्रोटेक्शन। ये जो होता है एग को प्रोटेक्शन प्राप्त कर प्रोटेक्शन प्रदान करता है और इसका जो टेस्ट है sour in taste. Sour in taste इसलिए होता है क्योंकि बाहरी कोई जो प्रीडेटर जो होता है, जो सी वाटर में कोई जो है इसको ईट न कर ले, उसको नुकसान न पहुंचाए, इस वजह से जो होता है सोर इन टेस्ट होता है। और देखिए, और इसके बाद आप देखेंगे जो ये ब्लैक वाला यहाँ दिख रहा है, जो ब्लैक से शो किया गया है, यह है देखिए इसको कहते हैं पाल, यह सल्फेटेड पॉलीसेकेराइड। सल्फेटेड पॉलीसेकेराइड ये होता क्या है sea urchin में, यदि आप sea urchin केस में देखेंगे तो इसको ये जो होता है वो सल्फेटेड फ्यूकोज होता है। अभी हम इसका काम बता रहे हैं क्यों होता है, देखिए अभी ऑन the time being आप ध्यान रखिए। ये तो हो गया एग। अब देखिए अब इसके बाद जो हम मेल की बात करते हैं तो मेल का जो स्पर्म होता है, देखिए मेल का जो स्पर्म, जो sea urchin में मेल होता है उसमें जो उसका स्पर्म होता है वो जो है नॉन मोटाइल होता है। जब तक वो मेल के अंदर रहेगा नॉन मोटाइल होता है, जैसे वो रिलीज, रिलीज कर दिया जाता है वैसे जो होता है वो मोटाइल या मोबाइल में जो है कन्वर्ट हो जाता है, मोबाइल नेचर में। देखिए इसके पीछे का जो मैकेनिज्म क्यों होता है ऐसा, जब वो पर्टिकुलर देखिए जो सी वाटर का पीएच आप देखेंगे 7.6 के राउंड होता है, और जब ये मोबाइल स्पर्म होता है तो इसका जो स्टार्टिंग में पीएच होता है सेवन पॉइंट टू होता है जब ये नॉन मोटाइल होता है। और जैसे सी वाटर में आएगा, जैसे यहाँ पीएच का फ्लक्चुएशन होता है, क्या होता है, पीएच का फ्लक्चुएशन, जैसे पीएच इंक्रीज करेगा वैसे क्या होता है, इसमें एक डाइनिन एटीपेज होता है। समझिए डाइनिन एटीपेज जो होता है वो एक्टिवेट हो जाता है। जब डाइनिन एटीपेज एक्टिवेट होगा तो यही डाइनिन एटीपेज जो रिस्पॉन्सिबल होता है स्पर्म को मोटाइल स्टेट में कन्वर्ट करने के लिए, तो उसी को एक्टिवेट होने के बाद स्पर्म जो होता है वो मोटाइल हो जाता है। और बट इसकी डायरेक्शन जो डायरेक्शन लेस रहता है, मोटाइल हो जाएगा वो अपने से जो है चल फिर सकता है, बट डायरेक्शन लेस रहेगा। अब डायरेक्शन वो अब ऐसे कैसे सर्च करता है कि नहीं यहाँ जो है एक पर्टिकुलर जो है sea urchin का एग है वहाँ हमें मूव करना है, उसके पीछे हम बता रहे हैं। देखिए रीजन क्या होता है, जो एग होता है, समझिए जो एग होता है, एग से एक पर्टिकुलर जो केमो अट्रैक्टेंट रिलीज होता है, समझिए केमो अट्रैक्टेंट रिलीज होता है। इसका जो है ये 14 अमीनो एसिड का एक केमो अट्रैक्टेंट रिलीज होता है जिसे हम रिसेक्ट कहते हैं। इस रिसेक्ट को ध्यान में रखिएगा, एक बार पूछा गया था नेट में डायरेक्ट पार्ट बी में, तो उसे कहते हैं रिसेक्ट। अब ये रिसेक्ट क्या होता है, देखिए इसी पर्टिकुलर रिसेक्ट के सहारे वो जो स्पर्म होता है वो अट्रैक्ट होता है। कहाँ वो अट्रैक्ट होके आएगा, जो फीमेल एग के पास आता है, और यहाँ जो सल्फेटेड पॉलीसेकेराइड होते हैं वही उससे जो है वहाँ से बाइंडिंग होती है, और इसी वजह से जो होता है एक और जो है यहाँ स्पर्म का जो है आपस में कॉन्ट्रैक्शन होता है, कॉन्ट्रैक्ट में आते हैं एक दूसरे के। अब इसके पीछे और मैकेनिज्म क्या हम डिस्कस कर रहे हैं, तब वहाँ जो है ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। देखिए पहले हम बात करेंगे इसके स्पर्म के। देखिए स्पर्म की इसमें क्या है, देखिए this is the, यहाँ क्या होता है, देखिए जो हम रिसेक्ट की बात कर रहे थे, रिसेक्ट किसके द्वारा रिलीज कर दिया गया था, एक के द्वारा। तो रिसेक्ट का पर्टिकुलर रिसेप्टर पाया जाता है स्पर्म पर। जैसे हम बताया ना, ये जो रिसेक्ट यहाँ रिलीज कर दिया गया है तो रिसेक्ट का पर्टिकुलर तो रिसेप्टर होगा एक पर, तभी वो उसके कॉन्टेक्ट में आएगा ना। तो उसी वजह से देखिए यहाँ क्या होता है, रिसेक्ट का जो है स्पर्म के हेड पर जो है रिसेप्टर होता है, उस पर्टिकुलर रिसेप्टर को हम बोलते हैं आरजीसी रिसेप्टर ग्वानिल साइक्लेज। आरजीसी के नाम सुने होंगे, रिसेप्टर ग्वानिल साइक्लेज जिसे बोलते हैं। और स्पर्म एक और चैनल होता है जिसे हम कैल्शियम चैनल कहते हैं। क्या कहते हैं, कैल्शियम चैनल कहते हैं। और इसके बाद इसके अंदर न्यूक्लियस होता है, और आप देखेंगे तो यहाँ कुछ जो है एक्टिन मालिक्यूल देखने को मिलेंगे, और इसमें जो माइटोकॉन्ड्रिया प्रेजेंट है। तो होता क्या है, देखिए हम बात करते हैं रिसेक्ट की, कैसे अट्रैक्ट होता है। वो जो रिसेक्ट केमो अट्रैक्टेंट होता है तो स्पर्म किस वे में जो होता है वो अट्रैक्ट होता है एक की तरफ। देखिए रिसेक्ट क्या करता है, जैसे रिसेक्ट बाइंड क्या हुआ, रिसेक्ट रिलीज कर दिया गया एक के द्वारा, इसका रिसेप्टर कहाँ है, स्पर्म पर है। तो जब रिसेक्ट बाइंड करेगा स्पर्म तो वहाँ जो आरजीसी ग्वानिल साइक्लेस जो सिग्नलिंग स्टार्ट होती है, सिग्नलिंग स्टार्ट होगी with the help of GTP. तो फिर होता क्या हुआ, साइक्लिक जीएमपी का कंसंट्रेशन इंक्रीज होगा। इसके बाद क्या होता है, कैल्शियम चैनल ओपन हो जाते हैं। कैल्शियम चैनल कौन, ये जो स्पर्म के ऊपर कैल्शियम चैनल, इस कैल्शियम चैनल की हम बात करें, ये क्या होता है, पर्टिकुलर कैल्शियम चैनल यहाँ ओपन हो जाता है। जब कैल्शियम चैनल ओपन हो जाता है तो वहाँ सी वाटर जो कैल्शियम होता है वो जो होता है स्पर्म के अंदर मूव करना स्टार्ट कर देता है। जब अंदर मूव करेगा तब यही जो कैल्शियम का इनसाइड मूवमेंट ही क्या करता है, स्पर्म को जो है वो मोटाइल में कन्वर्ट कर दे, वो मोटाइल में कन्वर्ट कर देता। और उसको अभी हम बताए थे ना, नॉन डायरेक्शन लेस होता, कोई मतलब डायरेक्शन नहीं होता। तब इसमें क्या होता है, एक डायरेक्शन आ जाता है कि हमें कहाँ मूव करके जाना है। तो इस माध्यम से जो है स्पर्म जो है एक के पास पहुंचता है। अब देखिए, अब इसके आगे का मैकेनिज्म देखिए, समझिए इस बात को। देखिए हम बात कर रहे हैं किसकी, यहाँ देखिए ए पर्टिकुलर एग है, एग है, ए जो है यहाँ जो आप देख रहे हैं ए जो है एग, ए एग उलेमा है, एग उलेमा है। और जो हम एग जेली की बात कर रहे हैं, समझिए आप, जो हम एक पर्टिकुलर एग जेली की हम बात किए हैं, एग जेली में जो विटेलाइन मेम्ब्रेन होती है, ये पूरा देखिए एग जेली है, समझिए यहाँ से पूरा एग जेली है और ये जो है एग का पार्ट है। अब देखिए होता क्या है, और इधर ये जो है ये स्पर्म है, ये स्पर्म का जो है हेड है। अब देखिए होता क्या है, जैसे जो कैल्शियम होता है, देखिए पहले बात करते हैं फ्यूकोज की, जो सल्फेटेड पॉलीसेकेराइड था एक के ऊपर, एक जेली पर, अब उसका क्या होता है, उसका रिसेप्टर होता है स्पर्म के हेड पर, वो जैसे बाइंड करता है, बाइंड करेगा तो अट्रैक्ट होता। अब देखिए इसके बाद होता क्या, पहली प्रोसेस क्या होती है स्पर्म में, इसके बाद होता है पहला जो यहाँ मूवमेंट होता है वो कैल्शियम चैनल ओपन होता है। कैल्शियम चैनल ओपन होगा, कैल्शियम अंदर जाता है और यहाँ मूवमेंट स्टार्ट हो जाता है। इसके बाद एक सेकेंड चैनल और पाया जाता है जिसे हम एन एच ई बोलते हैं। देखिए ए सेकेंड वाला क्या होता है, एन एच ई, जिसे कहते हैं sodium hydrogen, sodium hydrogen exchanger बोलते हैं। इससे क्या होता है, इससे आपको जो सोडियम इनसाइड जाएगा, सोडियम का मूवमेंट इनसाइड होता है और हाइड्रोजन का मूवमेंट जो आउटसाइड होता है। तो देखिए यहाँ क्या है, सोडियम जो इनसाइड मूव कर रहा है, हाइड्रोजन आउटसाइड मूव कर रहा है, ये दूसरा हो गया। अब इसके बाद देखिए इसमें इसके जो पर्टिकुलर स्पर्म का हेड के जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन होता है, जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन होता है, इसमें एक पीएलसी होता है, फास्फोलाइपेज सी, यहाँ जो होता है इसका एक्टिवेशन होता है। जब इसका एक्टिवेशन हो जाता है ये पी आई पी टू को एक्टिवेट करता है। जब पी आई पी टू को एक्टिवेट करता है, पी आई पी टू से आई पी थ्री डैग आते हैं। तो जो इसमें आई पी थ्री है, इनोसिटॉल थ्री फास्फेट जो आई पी थ्री है, ये क्या करेगा, इसका रिसेप्टर एस सी आर पर होता है, स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पर। वो जैसे ही स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से बाइंड करता है, इसके बाद जो स्पर्म का जो इनर साइड है वहाँ क्या करेगा, आपका कैल्शियम का कंसंट्रेशन इंक्रीज होने लगता है। बाहर से भी कैल्शियम आ रहा है और जो अंदर भी जो है कैल्शियम कंसंट्रेशन इंक्रीज हुआ, तो इस तरह से एक का एक्टिवेशन होता है। यहाँ तो पर्टिकुलर ये मैकेनिज्म था। अब देखिए आगे चलिए, अब होता क्या है, जैसे स्पर्म के अंदर ये इंक्रीज कर गया, क्या हुआ, स्पर्म के अंदर जैसे जो है कैल्शियम आयन का कंसंट्रेशन इंक्रीज हुआ, तो उसके बाद होता क्या है, उसके बाद होता है responsible for fusion of acrosomal membrane to plasma membrane. जैसे कैल्शियम आयन का कंसंट्रेशन जैसे इंक्रीज हुआ तो उसके बाद क्या होता है, एक्रोजोमल मेम्ब्रेन जो होती है वो फ्यूज करती है प्लाज्मा मेम्ब्रेन से।
एक की बात करें, एक का एक्रोजोमल जो मेम्ब्रेन होता है, एक के प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो फ्यूज कर जाता है। फिर इसके बाद क्या होगा, इसी के बाद शुरू होता है आपको एक्रोजोमल रिएक्शन, जिसे कहते हैं initiation the acrosomal reaction start होता है। अब इसके बाद इसमें देखिए दो, दो, दो स्टेप होता है। पहला क्या होता है, देखिए फर्स्ट क्या होता है, first release of acrosomal enzyme. पहला जो होता है एक्रोजोमल एंजाइम रिलीज किया जाता है। अब जब एक्रोजोमल एंजाइम रिलीज होता है तो एक करेगा क्या, digest the egg jelly. Egg jelly को डाइजेस्ट करने का काम ही करता है कौन, एक्रोजोमल एंजाइम। और जो दूसरा प्रोसेस होता है सेकंड क्या होता है, फॉर्मेशन ऑफ एक्रोजोमल प्रोसेस। इसके बाद जो होता है दूसरा जो होता है एक्रोजोमल फॉर्मेशन की प्रोसेस होती है। अब वो कैसे होती है उसके बारे में बता रहे हैं। और जो सेकेंड वाला हम बताएं, जो सेकेंड में जैसे एक्रोजोमल प्रोसेस होता है इसके पीछे क्या देखिए क्या मैकेनिज्म सेकेंड में होता है। जैसे देखिए जो कैल्शियम आयन था, कैल्शियम आयन का जब कंसंट्रेशन इंक्रीज हुआ तो उसके द्वारा हुआ क्या, जैसे कैल्शियम, कैल्शियम आयन का कंसंट्रेशन इंक्रीज हुआ वो क्या करता है, activates the GTP binding protein rho B. वो क्या करता है, वो कैल्शियम एक जो स्पर्म में रहो बी जो जीटीपी बाइंडिंग प्रोटीन होती है उसको क्या करता है, वो एक्टिवेट करता है। जैसे रहो बी एक्टिवेट होगा वो क्या करेगा, जो स्पर्म में जो एक्टिन प्रोटीन है, एक्टिन प्रोटीन को एक्टिन फिलामेंट में कन्वर्ट कर देता है। क्या करता है, एक्टिन प्रोटीन को एक्टिन फिलामेंट में कन्वर्ट कर देता है। इसके बाद क्या होगा, जैसे एक्टिन फिलामेंट में कन्वर्ट हुआ उसके बाद आप देखिए उसके बाद होता है एक्रोजोमल प्रोसेस। उसके बाद आपको एक्रोजोमल प्रोसेस देखने को मिलेगी और उसमें होता क्या, एक्सप्रेस प्रोटीन बिंडिंग। इसके बाद जो स्पर्म होता है एक्रोजोमल प्रोसेस होने के बाद स्पर्म एक प्रोटीन एक्सप्रेस करता है अपने सरफेस पर, जिसे हम बिंडिन प्रोटीन कहते हैं। क्या कहते हैं, बिंडिन प्रोटीन। अब बिंडिन प्रोटीन क्या हुआ, जब एक्सप्रेस हो गया तो उसके बाद देखिए होता क्या है, जब पर्टिकुलर स्पर्म के प्लाज्मा मेम्ब्रेन बिंडिन प्रोटीन जो है एक्सप्रेस हो गई तो होता क्या, bindin bind to its receptor E B R one. अब देखिए जैसे स्पर्म के प्लाज्मा मेम्ब्रेन पर आउटर साइड जब बिंडिन प्रोटीन एक्सप्रेस हुई तो ओबियसली बिंडिन प्रोटीन का रिसेप्टर जो है एक पे होगा, तो इसलिए वो एक्सप्रेस हुई है वहाँ। तो फिर होता क्या है, जो बिंडिन प्रोटीन होता है, बिंडिन प्रोटीन का पर्टिकुलर रिसेप्टर जिसे हम ई बी आर वन कहते हैं, यह कहाँ प्रेजेंट होता है, यह प्रेजेंट होता है विटेलाइन मेम्ब्रेन पर, एक के जो है विटेलाइन मेम्ब्रेन पर प्रेजेंट होता है। अब वो वहाँ क्या करेगा, जाके बाइंड करता है बिंडिन विटेलाइन मेम्ब्रेन पर ई बी आर वन से। इसके बाद क्या होता है, promotes fusion of two membranes. इसके बाद जो होता है दोनों एक मेम्ब्रेन और जो होता है और प्लाज्मा ये जो स्पर्म मेम्ब्रेन दोनों का जो है फ्यूजन हो जाता है। देखिए यहाँ शुरू में होता क्या है, देखिए कुछ इस तरह प्रोसेस होता है। जैसे दिस इज द स्पर्म, देखिए स्पर्म का हेड है, होता क्या है, देखिए यहाँ जो आपको ये ब्लू कलर से दिखाया गया है ये बिंडिन प्रोटीन है, this is the sperm cell membrane, और ये जो रेड कलर से ग्लोबुलर एक्टिन है और जो है एक्रोजोमल मेम्ब्रेन। अब देखिए होता क्या है, जैसे एक्टिवेशन होता है तो ये जो एक्रोजोमल जो एंजाइम रिलीज होती है वो क्या करती है, वो एक्रोजोमल जो मेम्ब्रेन होती है उसको जो होता है वो वो डाइजेस्ट कर देता है। तो जब डाइजेस्ट कर देगा तो एक्रोजोमल एंजाइम क्या होता है, वो फ्री हो जाता है। देखिए फ्री हो गया। अब देखिए, अब फ्री होने के बाद कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर बनता है बनता है। देखिए एक्रोजोमल एंजाइम प्रेजेंट है और यहाँ बिंडिंग जो है अपना कुछ इस तरह से बना रहा है। और जो एक्टिन, एक्टिन हम बात किए, जो ग्लोबुलर एक्टिन अब क्या करेगा, ये जो फिलामेंट टाइप का अपना जो स्ट्रक्चर बनाना शुरू कर देता है, ऐसे एक्टिन फिलामेंट बोलते हैं। अब देखिए हुआ क्या, तो इसके बाद आप देखेंगे एक्रोजोमल प्रोसेस बनता है। जब एक्रोजोमल प्रोसेस बनेगा तो आपको कुछ इस तरह का जो है देखने को मिलेगा। देखिए जैसे यहाँ जो पर्टिकुलर प्रोसेस बना है और बिंडिंग प्रोटीन कुछ इस तरह जो है उसके पेरीफेरी पर अरेंज हो जाता है। यहाँ पर जब बिंडिंग प्रोटीन अरेंज हो जाएगा और एक्टी, एक्टिन माइक्रो फिलामेंट बन चुका है, तब इस पर्टिकुलर जो बिंडिंग प्रोटीन इसका रिसेप्टर देखिए जो विटेलाइन मेम्ब्रेन होती है, जो एग की विटेलाइन मेम्ब्रेन होती है उसके मेम्ब्रेन पर जो है ई, ई बी आर वन पाया जाता है। तब उस पर्टिकुलर रिसेप्टर से जाके ये स्पर्म जो है वो बाइंड करता है और जैसे बाइंड करेगा फिर इसके बाद जो होता है दोनों मेम्ब्रेन का आपको फ्यूजन देखने को मिलेगा। जब दोनों मेम्ब्रेन का फ्यूजन होता है तो वहाँ इसके बाद जो है फर्टिलाइजेशन कोन का फॉर्मेशन होगा और आगे की प्रोसेस जो है वो कंप्लीट कर दी जाती है। तो ये हुआ फ्यूजन। अब देखिए, अब इसके बाद हम डिस्कस करेंगे embryonic development in sea urchin. Sea urchin case में एम्ब्रियोनिक Development कैसे होता है। अभी तो यहाँ फर्टिलाइजेशन हुआ, अब इसके बाद देखिए इसमें जो होता है एम्ब्रियोनिक Development, इसमें जो आपको पर्टिकुलर देखने को मिलेगा जो डिवीजन होता है वो होलोब्ला-, होलोब्लास्टिक रेडियल पैटर्न का होता है। आप इसको याद रखिए, हम इसको फर्स्ट क्लास में डिस्कस किए हैं, जो जहाँ हम स्टार्टिंग का डेवलपमेंटल का पहली क्लास होगा, आप देख लीजिएगा वहाँ जाके। तो इसमें जो डिवीजन होता है आपको होलोब्लास्टिक रेडियल टाइप देखने को मिलता है। और इसमें देखिए जब इसमें क्लीवेज स्टार्ट होता है, क्लीवेज मतलब जैसे एक सेल से दो बना, दो से चार बना, तो जब क्लीवेज स्टार्ट होता है तो इसमें इनिशियल का जो दो क्लीवेज मतलब स्टार्टिंग का दो, दो क्लीवेज होता है उसमें मेरिडोनियल टाइप डिवीजन होता है। समझिए मेरिडोनियल, मेरिडोनियल टाइप डिवीजन होता है। इसके बाद जो थर्ड होता है, थर्ड में इक्विटोरियल टाइप होता है। अब समझिए equatorial to get radial pattern, however fourth cleavage quite. अभी देखिए, अभी सेकेंड और थर्ड की बात आती है। देखिए, देखिए मेरी, मेरिडोनियल क्या होता है समझिए, उसको समझने के लिए आप यहाँ आइए। देखिए फर्स्ट टू क्लीवेज हम क्या करें, देखिए जैसे यह एक, एक सेल मानिए, इसके बाद देखिए जैसे इस टाइप से कुछ यहाँ पर डिवीजन होता है, इस टाइप पहले इस टाइप से हुआ, फिर सेकंड आपको इस टाइप से हुआ, तो इसको हम बोलते हैं मेरिडोनियल टाइप। क्या बोलते हैं इसको, हम बोलते हैं मेरिडोनियल टाइप। यह पर्टिकुलर जो है आपको मेरिडोनियल टाइप है। इस तरह से मेरिडोनियल टाइप हुआ फर्स्ट टू क्लीवेज। देखिए ये फर्स्ट हो गया, इसके बाद आपको ये, ये सेकेंड हो गया। अब देखिए अब यहाँ हो गया। अब इसके बाद हम क्या करें, थर्ड। देखिए थर्ड क्या, third equatorial type, third equatorial type to get radial pattern. अब देखिए अब यहाँ थर्ड देखिए ये इक्विटोरियल टाइप हो रहा है, जैसे इक्वेटर टाइप, जैसे हॉरिजॉन्टल कट कर दिया जा रहा है यहाँ। अब देखिए अब यहाँ हो रहा है ना, तो इसको बोलते हैं इक्विटोरियल टाइप।
अब यहाँ इक्विटोरियल टाइप हो गया। अब देखिए, अब आइए, अब इसके बाद इक्विटोरियल हो गया। अब यहाँ तक देखिए सेम सेल्स मिल चुकी है। अब देखिए इसमें होता क्या है, इसके बाद जो फोर्थ क्लीवेज होता है, फोर्थ क्लीवेज में जो होता है डिफरेंट होता है। फोर्थ क्लीवेज भाई देखिए, फोर्थ क्लीवेज में क्या होता है, इसमें देखिए जैसे जो एनिमल हेमिस्फीयर की सेल्स होती हैं, एनिमल हेमिस्फीयर जैसे दो स्फीयर होता है, देखिए जैसे एक में एक हाफ, कुछ हाफ को एनिमल हाफ बोलते हैं जिसे एनिमल हेमिस्फीयर बोलते हैं, और दूसरा, दूसरा को वेजिटल हेमिस्फीयर। तो जो यह स्टेट हमें मिल चुका है, यहाँ डिवीजन के बाद ये हमें मिल चुका है थर्ड डिवीजन के बाद। जब देखिए अब इसमें होता क्या है, जब फोर्थ होगा, फोर्थ डिवीजन होगा, तो फोर्थ डिवीजन में क्या होता है समझिए आप इस बात को। फोर्थ डिवीजन जो एनिमल हेमिस्फीयर की सेल है वो मेरिडोनियली डिवाइड करती हैं। मेरिडोनियल टाइप मतलब जैसे हम यहाँ डिस्कस किए थे, मेरिडोनियल टाइप वो डिवाइड करती हैं। अब इसके बाद, इसके बाद जो, इसके बाद जो सेकेंड वेजिटल हाफ की सेल्स हैं, vegetal half cells unequal equatorial type, unequal equatorial type होती हैं। जैसे देखिए अनइक्वल इक्विटोरियल टाइप मिलेंगी तो इसमें दो सेल्स मिलती हैं, macromeres मिलती हैं और micromeres. और जो फोर्थ क्लीवेज में जो ये एनिमल हेमिस्फीयर हुआ इसके द्वारा जो मीजोमियर सेल्स मिली। अब ध्यान में रखिए, मीजोमियर, macromeres, micromere हमें तीन सेल मिलेंगे। तो हम क्या बोले, जो फोर्थ में पहला जो मेरिडोनियल टाइप हुआ तो उसमें देखिए, उसमें जब मेरिडोनियल टाइप हुआ तो आपको ए पर्टिकुलर सेल्स मिली है मीजोमियर। और दूसरा जो इसके बाद फोर्थ में हुआ वेजिटल हेमिस्फीयर में, तो उसके द्वारा आपको दो सेल्स मिली, एक मिली macromeres और दूसरा मिली micromeres. तो ये माइक्रोमियर जब सबसे छोटी वाली सेल्स है जो माइक्रोमियर है, और बड़ी वाली सेल्स माइक्रोमियर, और ऊपर जो मीजोमियर आपको मिली जहाँ मेरिडोनियल हुआ, ये ऊपर मेरिडोनियल हुआ है। देखिए यहाँ जैसे चार है ना, तो कुछ इस तरह से, कुछ इस तरह से, कुछ इस तरह से यहाँ जो ब्लेड, ब्लेड की तरह देखिए, ऐसे कुछ इस तरह डिवीजन हुआ होगा, इसको कहते हैं मेरिडोनियल। लेकिन इसमें क्या है, इसमें जो नीचे वाला सेल्स है वेजिटल हेमिस्फीयर, इसमें जो है इक्विटोरियल टाइप, इक्विटोरियल टाइप गया, बट अनइक्वल है दोनों सेल। जो बड़ी वाली सेल्स आई उन्हें हम micromeres बोलते हैं, जो छोटी वाली सेल्स आई उन्हें micromeres बोलते हैं। तो यहाँ तक क्लियर होगा। देखिए अब, अब चलिए आगे की बात करते हैं। देखिए अब यहाँ बात आती है कंडीशनल एंड ऑटोनॉमस टाइप की। यहाँ से देखिए क्वेश्चन जो एग्जाम में आपसे पूछा जाता है, मेनली क्वेश्चन जो इसी पार्ट से आता है। अब इस पार्ट को आप ध्यान समझिए। देखिए जो डेवलपमेंटल बायोलॉजी में आप हर चैप्टर में देखते होंगे, जितना भी सिलेबस में, उसमें आपको दो टर्म सुनाई देता होगा, एक कंडीशनल सुनाई देता है, एक कंडीशनल और एक ऑटोनॉमस। इनका देखिए ले मैन में समझिए आप, ले मैन में इनका एक कॉन्सेप्ट समझिए। जो कंडीशनल, कंडीशनल मतलब होता है, इसका फार्मूला होता है C D R, C D R, और जो ऑटोनॉमस इनका फार्मूला होता है एम।
सी डी आर मतलब होता है कंडीशनल डिपेंडेंट रेगुलेटिव और एम होता है ऑटोनॉमस इनडिटर्मिनेट मोज़ेक टाइप। अब देखिए जैसे कंडीशनल, कंडीशनल मतलब ये होता है, जैसे समझिए, जैसे सपोज टू सेल्स, एक सेल्स एक्स है और दूसरी सेल्स वाई है, अगर ये दोनों सेल्स कंडीशनल डिवीजन फॉलो करेंगी तो इनका मतलब ये होगा कि जब इन दोनों सेल को आप एक दूसरे से अलग कर देंगे तो ये सेल जो है सर्वाइव नहीं कर पाएंगे, दोनों सेल जो है अपना कोई सर्वाइव नहीं करेंगे, कोई आर्गन लेके नहीं आएंगे। जैसे सपोज that दोनों सेल साथ में जब थी तो ये कोई पर्टिकुलर एक आर्गन बना रही हैं, सपोज that lungs बना रही हैं, क्या बना रही हैं, एक जो लंग्स बना रहा है और दूसरा जो वाई जो किडनी बना रहा है, किडनी बना रहा है। तो इसको सपोज that मानिए एक्स जो लंग्स बना रहा है, वाई किडनी बना रहा है, यानी ये कंडीशनल डिवीजन फॉलो करती हैं। अब देखिए जब इनको आप सेपरेट कर देंगे तो इसके बाद न एक्स जो है लंग्स बनाएगा और न ही वाई जो है किडनी बनाएगी। क्यों? क्योंकि देखिए जब इनमें कंडीशनल लग गया तो कंडीशनल होता है इनको पर्टिकुलर कंडीशन चाहिए, जब उस पर्टिकुलर कंडीशन में रहेंगी तभी वो अपना जो है नेचुरल फेट जो इनका है वो जो है लेके आएंगी। और इसका जस्ट अपोजिट होता है ऑटोनॉमस। ऑटोनॉमस मतलब समझिए, यदि सपोज that वही सपोज that कोई सेल्स, दो सेल्स हैं, एक पी सेल्स है और एक क्यू सेल्स है, ये दोनों साथ में हैं, साथ में हैं, इसके बाद भी इनका जो नॉर्मल फेट चल रहा है। अगर इनको आप अलग कर देंगे, जैसे पी, पी सेल्स को आप अलग कर दिए और क्यू सेल्स को आप अलग कर दिए, फिर भी इनका नॉर्मल फेट चलेगा। नॉर्मल फेट मतलब जो पहले साथ में डिवाइड कर रही थी वो अलग करने के बाद भी डिवाइड करेंगे, मतलब ये ऑटोनॉमस, इनको जो है जो नेबरिंग सेल से कोई मतलब नहीं है। कंडीशनल जो होता है क्योंकि ये इसलिए फॉलो करती है क्योंकि ये आपस में इनमें जो होता है वो कांटेक्ट होता है सेल में, कुछ सिग्नलिंग चलती है एक दूसरे से, इसलिए कंडीशनल फॉलो करती है। और ऑटोनॉमस में जो है जो है सिग्नलिंग बहुत ही कम होता है, नहीं होता है, इसलिए ऑटोनॉमस फॉलो करती हैं और कुछ भी कर सकती है। इनको आप भले ही कोई कंडीशन में रखिए, इनको कोई मतलब नहीं होता है। इनको साथ में रखेंगे तभी उनका नेचुरल फेट आएगा और इनको अलग कर देंगे तभी इनका जो है जो भी पर्टिकुलर डेवलप हो रहा था ऑर्गन इससे वो जो पर्टिकुलर आपको बन के आएगा। अब बात करिए, अब तो हम आपको कंडीशनल ऑटोनॉमस, अब देखिए यहाँ जो mesomeres की सेल्स हैं जो हम बात करें, समझिए यहाँ जो micromeres की सेल्स हैं, micromeres की सेल्स ऑटोनॉमस फॉलो करती हैं और मीजोमियर मैक्रोमियर दोनों सेल्स जो होता है वो कंडीशनल फॉलो करती हैं। इसका मतलब देखिए यहाँ जो दो था, देखिए ये जो लास्ट में आपको मिला है यहाँ, देखिए इसमें जो ये मीजोमियर है, मीजोमियर और ये माइक्रोमियर, माइक्रोमियर दोनों क्या फॉलो करती हैं, एक कंडीशनल फॉलो करते हैं, सी डी आर कंडीशनल। और जो माइक्रोमियर, माइक्रोमियर जो है वो ऑटोनॉमस है, एम ऑटोनॉमस डिवीजन जो फॉलो करती है।
और यहाँ जो पर्टिकुलर जो mesomeres होती है, mesomeres आपको एक्टोडर्म बन के आता है, और जो micromeres होती है, माइक्रोमियर से एक्टोडर्म और इंडोडर्म आता है। और उसी तरह जो माइक्रोमियर सेल्स होती हैं, सबसे छोटी सेल्स, उन्हें उनसे जो होता है स्केलेटोजेनिक मेसोडर्म आता है। देखिए एग्जाम में जो इसी तरह पूछेगा आपसे क्वेश्चन, जैसे ये जितना हम बताएं सब कुछ बता देगा, ये लास्ट में बोलेगा क्या बोलेगा। जैसे देखिए यहाँ क्या है मीजोमियर, जैसे समझिए इस बात को, समझिए हम बता रहे हैं। जैसे देखिए जैसे सबसे ऊपर वाली सेल क्या थी, मीजोमियर, मीजोमियर है, और इसके बाद क्या है मैक्रोमियर, मैक्रोमियर और माइक्रोमियर। देखिए जैसे पहले तो पूरा देगा स्टेटमेंट आपको एग्जाम में कि मीजोमियर मैक्रोमियर जो है वो कंडीशनल है और माइक्रोमियर ऑटोनॉमस है। तो लास्ट में क्या करेगा, ये बोल देगा मीजोमियर और माइक्रोमियर दो सेल को न कुछ नंबर देके बोलेगा इनको हम जो है आपस से अलग कर दिए, डिसोसिएट कर दिए। तो बताइए क्या नेचुरल फेट इनका जो था वो आएगा, जैसे जो डेवलपमेंट होकर एक्टोडर्म बना रही क्या एक्टोडर्म आएगा, या माइक्रोमियर इंडोडर्म बना रही आएगा। तो इसी तरह पूछता है। तो देखिए कंडीशनल होता है तो वहाँ वो पर्टिकुलर अपना फेट जो है वो नहीं डेवलप कर पाएंगे, और जो सेल ऑटोनॉमस होती हैं वो अपना लेके आएंगे, वो साथ उनको आप अलग कर दीजिए, चाहे किसी भी सेल के साथ रखिए, वो जो है डेवलप करवाएंगे, जैसे micromeres होता है। अब देखिए micromeres as autonomous cells कैसे काम करता है, इसमें देखिए कुछ प्रोटीन प्रेजेंट होते हैं जिसे हम डी एस सी एच डिसहेवल्ड और beta catenin present in micromeres. Micromere cells में जो होता है ये दो टाइप की जो प्रोटीन प्रेजेंट होती है। अब इनका रोल क्या देखिए, इनिशियल में क्या होता है, आप स्टार्टिंग में देखेंगे तो जो micromeres, micromeres एंड micromeres की सेल्स होती हैं क्या करती है, माइक्रोमियर और माइक्रोमियर की सेल एक, एक फैक्टर शो करती हैं जिसे हम hesc बोलते हैं। hesc का एक्सप्रेशन करती है माइक्रोमियर और माइक्रोमियर। अब ये होती क्या है देखिए, इससे होता क्या है, hesc है क्या, hesc क्या करता है, एक्ट से transcription repressor of specific genes. कुछ क्या करता है वो कुछ जीन्स को जो है वो ट्रांसक्रिप्शन रिप्रेसर की तरह काम करता है। किसके लिए, जैसे जीन है एल एक्स वन है, थ्रियोनिन है, सॉक्स सी है, ई टी एस है और डेल्टा, इन सब जीन के लिए क्या करता है जो hesc होता है वो जो है रिप्रेसर का काम करता है। और जो माइक्रोमियर सेल्स है, माइक्रोमियर सेल्स में क्या होता है, वो beta catenin in association with O T X, वो क्या करते हैं, वो एक जीन को एक्टिवेट करते हैं पी एम आर वन को। समझिए अब पी एम आर वन क्या है, पी एम आर वन कहाँ से आ गया, ये क्या है, एक transcription repressor of H C, ये hesc का रिप्रेसर है। अब देखिए ये रिप्रेसर का रिप्रेसर हो गया, hesc तो अपने एक रिप्रेसर है ही है, अब पी एम आर वन क्या आ गया, ये hesc का रिप्रेसर आ गया। मतलब क्या है, पी एम आर रिप्रेसर का रिप्रेसर है, जिसे हम डबल निगेटिव कहते हैं। आप इस बात को ध्यान में रखें, जब रिप्रेसर का कोई रिप्रेसर हो तो उसे हम डबल निगेटिव कहते हैं, कभी काल एग्जाम में पूछा जाता है। तो यहाँ तक समझ में आ गया होगा आपको। अब देखिए इस पे देखिए एक मैकेनिज्म आप समझिए होता क्या है यहाँ।
जैसे जो माइक्रोमियर सेल है, देखिए जो माइक्रोमियर सेल्स होती हैं तो हम क्या बताएं, माइक्रोमियर सेल में beta catenin in association with OTX. Micromere cell सबसे छोटी वाली सेल्स हम नीचे बनाए। देखिए जैसे आप ध्यान दीजिए, जैसे जो हम क्लीवेज बना सबसे ऊपर जो था सेल क्या था, सबसे ऊपर जो थे सेल थी, हम थोड़ा समझने के लिए बना रहे हैं, ऐसा होता नहीं। देखिए सबसे ऊपर जो सेल्स आई थी वो आई थी मीजोमियर, क्या आई थी मीजोमियर, और बीच में जो था वो माइक्रोमियर था, बीच में जो सेल थी माइक्रोमियर, और सबसे लास्ट में जो था सबसे स्मॉल सेल्स थी उनको हम बोलते हैं माइक्रोमियर। अब देखिए माइक्रोमियर में हम बताएं आपको स्केलेटोजेनिक जो फार्मी स्केलेटन फार्मेशन होता है तो वहाँ कैसे एक्टिवेट हो जाता है, आखिर ऐसा क्या होता है। तो होता क्या है, जो माइक्रोमियर सेल्स होती हैं वहाँ beta catenin in association with another protein OTX, वो क्या करता है पी एम आर वन को एक्टिवेट करता है। जब पी एम आर वन एक्टिवेट हो जाएगा तो यह क्या करता है, यहाँ देखिए ये जो सिग्नल आ रहा है यह क्या कर रहा है, hesc को इनहिबिट कर दे रहा है। जब hesc को इनहिबिट कर देगा, पी एम आर एक्टिवेट हो गया, तो क्या hesc जो another L X one threonine E T S delta को इनहिबिट करके रखता था, क्या इनहिबिट करेगा? वो नहीं इनहिबिट कर पाएगा, क्योंकि यहाँ ही ये रिप्रेस हो जा रहा था। इसके द्वारा जो एक्सप्रेशन आता है इन सब के द्वारा, transcription activation skeletogenic forming gene, इनका एक्सप्रेशन यहाँ जो आएगा। और इनका जस्ट अपोजिट होता है, जिसे जो माइक्रोमियर मीजोमियर सेल है यहाँ क्या होता है, आपको ओ टी एक्स और बीटा कैटनिन नहीं है, क्या है, न ही बीटा कैटनिन है और यहाँ न ही ओ टी एक्स है। तो होगा क्या, उनके बाद होगा पी एम आर का एक्टिवेशन होगा ही नहीं। जब पी एम आर वन का एक्टिवेशन नहीं होगा तो hesc क्या करता है, वो ऑलरेडी इनहिबिट करके रखेगा किसको, A L X one, threonine, E T S और डेल्टा को। जब इनको इनहिबिट करके रखेगा तो यहाँ आपको कोई एक्सप्रेशन नहीं आएगा स्केलेटोजेनिक प्रोटीन का। तो इनका नॉर्मल फेट जो था वो अपना वही लेके आएंगे, इंडोडर्म जो होता है एक्टोडर्म वही डेवलप करवाएंगे मैक्रोमियर और मीजोमियर सेल मिलके। बट माइक्रोमियर में क्या होता है, ओ टी एक्स और बीटा कैटनिन होने के कारण पी एम आर वन का एक्टिवेशन होता है, P M R one H C को इनहिबिट कर देता है, इसलिए स्केलेटोजेनिक फार्मिंग जीन एक्टिवेट होते हैं। अगर एग्जाम में ऐसा कुछ पूछता है कि माइक्रोमियर मीजोमियर सेल्स हैं, नॉर्मल फेट क्या है, यहाँ स्केलेटोजेनिक प्रोटीन जो है नहीं बनती है, और यहाँ आप क्या करिए, आप एक्सटर्नली ओ टी एक्स और बीटा कैटनिन को इंट्रोड्यूस कर दे रहे हैं माइक्रोमियर या मीजोमेरियर सेल में, तो क्या होगा, जब आप एक्सटर्नली ओ टी एक्स और बीटा कैटनिन जो है यहाँ इंट्रोड्यूस कर रहे हैं तो उसके बाद क्या होगा, पी एम आर वन जो है एक्टिवेट हो जाएगा। जब पी एम आर वन एक्टिवेट हो जाएगा तो वो hesc को जो है इनहिबिट करेगा। जब hesc को इनहिबिट कर देगा तो hesc अपने डाउनवर्ड जीन को एक्टिवेट जो इनहिबिट नहीं कर पाएगा, उसके बाद उनका जो है एक्सप्रेशन आ जाएगा वहाँ। So this is the all about the sea urchin development. और ऐसे इससे भी आपका पर्पस सॉल्व हो जाएगा, जितना बताए इतना आप क्वेश्चन सॉल्व करिएगा, इसमें जो आपको सारे क्वेश्चन जो बन जाएगा यहाँ से।